तो नमस्कार गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप आप ठीक होंगे। तो आज मेरे किचन में बनने वाली है बेस्ट macaroni, क्योंकि आज ना दोपहर का लंच करने का बिल्कुल मन नहीं है। तो मन कर रहा था कि कुछ चटपटा घर पे ही बनाया जाए, बाहर तो हम इतनी गर्मी में जा नहीं सकते। तो घर पे ही मैंने ये बेस्ट macaroni बनाई और इसकी वीडियो मैं आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर एक कटोरी मैंने macaroni ली है, उसमें छोटा चम्मच मैंने डाला है नमक का और एक छोटा चम्मच मैंने डाला है तेल का, जिससे जो macaroni है ना वो चिपकेगी नहीं आपस में। तो यहाँ पे कुछ सब्जियाँ थी मेरे पास, वो मैंने ले ली हैं, तो मैंने सोचा इनको भी हम कट कर लेते हैं साथ में।
तो पत्ता गोभी ले रही हूँ मैं सबसे पहले। एक छोटा मैंने यहाँ पे प्याज लिया है और चार से पाँच मैंने कलियाँ ली हैं लहसुन की। प्याज को और लहसुन को मैंने छील के रख लिया था। यहाँ पे पत्ता गोभी को मैंने स्लाइसिस में काट लिया है और प्याज को भी मैं लंबा लंबा काट लूँगी। और जो इनके लच्छे हैं ना प्याज के, वो हमें निकाल लेने हैं, मतलब कि इनको अलग अलग कर लेना है सभी प्याज को। और लहसुन को भी हमें बारीक बारीक जो है ना वो कट कर लेना है। लहसुन जो है ना वो macaroni में कच्चा डला हुआ बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, मतलब कि ज़्यादा इसे भूनना नहीं है।
तो लहसुन को काटने के बाद यहाँ पे मेरे पास एक शिमला मिर्ची भी थी और उसको भी मैंने लंबा लंबा काट लिया। तो शिमला मिर्ची भी मैंने जो है फाइनली कट कर ली है। तो यहाँ पे मेरे पास बीन्स थी, तो मैंने सोचा इसको भी क्यों छोड़ा जाए, इसे भी हम डालते हैं अपनी macaroni में। तो मैं बीन्स को भी मैंने पतला पतला काट लिया। तो यहाँ पे सारी सब्जियाँ मैंने कट कर ली हैं और दूसरी साइड मेरी macaroni भी जो है वो बॉईल हो चुकी है। तो हम करते हैं इसके तड़के की तैयारी। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने तेल डाला है, कोई भी ऑयल इसमें हम यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे एक टेबल स्पून के करीब मैंने ऑयल डाला है। तो इसमें अभी हम डाल देंगे अपना थोड़ा सा बटर। ये घर का बटर है, तो बटर को ना तेज़ आंच पे नहीं पकाना है, जब गैस बिल्कुल स्लो हो तभी हम इसे डालेंगे बीच में। और इसमें हम डाल देंगे सबसे पहले अपनी लहसुन काटा हुआ। और लहसुन को ना ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का सा इसे रोस्ट करना है। और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे अपनी बाकी की सब्जियाँ। तो इसमें मैंने प्याज ऐड कर दिया और शिमला मिर्ची को हम साथ में ही ऐड कर देंगे। और जो बीन्स है हमारे पास इसको भी डाल देंगे। और जो पत्ता गोभी है ना वो भी इसमें डाल जाएगा। पत्ता गोभी ना वैसे जब भी हम नूडल वगैरह बनाते हैं, जो जो कोई भी हम स्नैक्स बनाते हैं ना, जो पत्ता गोभी और शिमला मिर्ची का जो कॉम्बिनेशन है ना बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो इन्हें सब्जियाँ तो इन सब्जियों को ना हम हल्का सा रोस्ट ही करेंगे, इन्हें कुक नहीं करेंगे, ज़्यादा ये पकानी नहीं है, नहीं तो ये बिल्कुल अच्छी नहीं लगेंगी। तो सब्जियाँ जो है ना वो हल्की सी रोस्ट हो चुकी हैं, तो इसमें ऐड करेंगे हम अपने सॉसेस।
तो सबसे पहले इसमें मैंने डाला है रेड चिल्ली सॉस, क्योंकि ये मैं अपने लिए बना रही हूँ तो थोड़ा सा तीखा बना रही हूँ। इसमें डाला मैंने थोड़ा सा सोया सॉस, इससे कलर जो है वो अच्छा आएगा हमारी macaroni का। ग्रीन चिली सॉस इसमें मैं डाल रही हूँ और इसमें जाएगा टमाटो केचप और थोड़ी सी इसमें मेयोनीज भी जाएगी। ये शेजवान सॉस है, ये भी मैंने थोड़ा सा डाला है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा तीखा हो जाएगा नहीं तो। और मेयोनीज मैंने ऐड करी इसमें लगभग एक छोटा चम्मच। तो इन सॉसेस को भी हम ना अच्छी तरह से पका लेंगे इसमें। और जब ये सॉस अच्छी तरह से मिक्स हो जाए सब्जियों में तो हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पीसा हुआ ब्लैक पेपर और इसमें ऐड करेंगे सीजनिंग, थोड़ा सा मैगी मसाला, इससे जो टेस्ट है हमारी macaroni का बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। और फाइनली हम डाल देंगे अपनी macaroni और इसे हम घुमा लेंगे अच्छी तरह से। और गैस को तेज़ नहीं करना है, स्लो आंच पे ही हमें इसे बनाना है। और हमारी macaroni जो है ना, इसे हम पाँच से छः मिनट तक ऐसे ही पकने देंगे ताकि जो हमारा ये मसाले हैं ना वो अच्छी तरह से macaroni में मिक्स हो जाएं। तो सॉस थोड़ा सा मैंने और डाला है क्योंकि मुझे कम लग रहा था। तो फाइनली हमारी macaroni बनके तैयार हो गई है। टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे नमक डाला है क्योंकि सॉसेस में नमक रहेगा तो नमक मैंने थोड़ा डाला है। तो हमारी macaroni जो है ना वो सर्व करने के लिए रेडी हो गई है। तो इसे मैं सर्व करूँगी एक सर्विंग प्लेट पे और ऊपर से थोड़ी सी मैं इसमें डालूँगी मेयोनीज़ और थोड़ा सा मैं डालूँगी टमाटो केचप, जिससे ये खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। और थोड़ा सा इसमें हम डालेंगे ग्रीन चिली ऊपर से और लेमन। लेमन डाल के ना ये जो macaroni है इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। एक बार घर में ज़रूर ट्राई करिए और वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइए। तो इसी के साथ आज की वीडियो करते हैं यहीं पे ख़त्म। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिए। मैं मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.